हेलो दोस्तों आपका बहुत बहुत सब्सक्राइब में इस साल काफी स्टूडने क्लास 12 के एक्जाम दियोंगे और आफ्टर 12 आपने कोई ने कोई कोई कोर्स डिसाइड किया होगा कि यह कोर्स करना है आफ्टर 12 स्टूडन्ट 3 चीज़ में बहुत ही कंफीज होते हैं कि कोर्स की एलिजभीट्टी क्या होगी कोर्स कितने प्रकार गे होते हैं और कौन slit कौनसी युनिवर्स्टी टॉब युनिवर्स्टी है इस्ट्टिचूट है J femmes चौर्स करें अच्छे प्लेस्मेंट इनको मिले को करने के लिए कौन से टॉफ इनिवर्सटी टॉफ इंस्टूट होते हैं तो एक सीरीस स्टार्ण नहीं ऑप में कवर करूंगा हर कोर्स के वारे में तीन चीज़ें आपको बदाऊंगा कि उस कोर्स की eligibility क्या होगी वो कोर्स कितने प्रकार के होते हैं और उस को टॉप इनिवस्टी टॉप इंस्टीट कौन कौन से जहां पे आपको करने का benefit मिले after completion of course आपको placement मिले अच्छी job लग जाए तो इस वीडियो में मैं पहला कोर्स यहां पे कवर करूंगा आयुर्वेदा आयुर्वेदा के eligibility क्या है आयुर्वेदा कितने टाइप के courses होते हैं और कौन से टॉप इंस्टीट टॉप युनिवस्टी है आयुर्वेदा को कौर्स कराने के लिए तो चलते हैं इस वीडियो में आयुर्वेदा कोर्स की details आपको बताऊंगा तीन चीजे कवर करना है इस वीडियो में eligibility, आयुर्वेदा के types और कौन से institute बेस्ट हैं आयुर्वेदा कोर्स करने के लिए सबसे पहले आप eligibility जान लें eligibility आयुर्वेदा कोर्स के लिए 10 प्लस 2 with physics, chemistry and biology ठीक है यह तीन सब्जेक्ट से आपका 12 होना चाहिए physics, chemistry and biology कौन कौन से types होते हैं आयुर्वेदा कोर्स में तो आपको पहला कोर्स आपको मिलेगा certificate course in ayurvedic cosmetic जिसकी duration एक साल की होती है दूसरा है आपका diploma in ayurvedic pharmacy जिसको d pharma भी कहते हैं जिसकी duration दो साल की होती है तीसरा bachelor of ayurvedic medicine and surgery और ayurveda 4 है जिसको BAMS भी कहते हैं BAMS ठीक है चौता आपका bachelor in ayurvedic pharmacy जिसको b pharma कहते हैं duration 4 साल की master in ayurvedic pharmacy जिसको m pharma कहते हैं duration 2 years की master of science in medicinal plant जिसको msc in medicinal plant कहते हैं duration 2 years master in ayurveda m.d. p.g. diploma in ayurvedic drug standardization duration 2 साल की इतने तरह के courses होते हैं ayurveda में ठीक है कौन सी best institute college है ayurveda के लिए जहां से आप कर सकते हैं पहला है all india institute of ayurveda new Delhi दूसरा है ayurvedic and yunani tibbya college and hospital new Delhi faculty of ayurveda institute of medical science bhu varanasi उत्तर प्रदेश 4 राजीव गांधी government post graduate ayurvedic kangra himashal प्रदेश government akhandan ayurvedic college ehmdabad gujarat government ayurvedic college and hospital laknau उत्तर प्रदेश government ayurvedic college and hospital ये इतने तरह के colleges हैं जो ayurveda course को कराती हैं इतने तरह के इतने तरह के colleges हैं जो ayurveda कोर्स को कराती हैं इस topic के regarding अगर आपको कुछ पूछना है तो आप comment section में आप comment कर सकते हैं आपके comment के reply देने की कोशिश शुरूँगा वीडियो बसंद आए जोस्तो तो like कीजिएगा, share कीजिएगा, host के तो मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा, thank you जहिन, बंद मातरम झाल